Chitrakoot में आठ साल के मासूम की पड़ोसी ने बेरहमी से हत्या कर दी। शव के तीन टुकड़े करके डिब्बे में बंद करके घर में छी छिपा दिया। घर से बदबू आने पर परिजनों और ग्रामीणों को मामले की जानकारी हुई। बताया जा रहा है कि बच्चा चार दिन पहले लापता हो गया था। परिजनों ने पुलिस को सूचना दी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। वहीं आक्रोशित परिजनों और आस पड़ोस के लोगों ने जमकर हंगामा काटा और पुलिस प्रशासन के खिलाफ भी जमकर मुर्दाबाद के नारे लगाए। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी है। एसपी ने बताया कि मौके पर फॉरेंसिक व डॉग स्क्वाड टीम जांच कर रही है। डिब्बा और कुछ ईंटें भी बरामद की गई हैं।
कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत आठ तारीख को एक बालक के लापता होने की सूचना पुलिस को प्राप्त हुई थी। पुलिस ने तत्काल आठ तारीख को ही सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर बालक की तलाश के लिए टीमों का गठन किया था और लगातार उसकी तलाश जारी थी। आज उस बालक का शव उसके ही एक पट्टीदारी के चाचा लगते हैं, उनके घर से बरामद हुआ है। पुलिस ने तत्काल शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम की विधिक कार्रवाई के लिए भेज दिया है। इस संदर्भ में पुलिस द्वारा तीन संदिग्ध आरोपी व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है, उनसे पूछताछ की जा रही है। परिजनों की तहरीर पर के आधार पर सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।